हलो दोस्तों तो इसके पहले हम आगे बढ़ें और मैं कुछ भी बोलूँ प्लीज मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मैं देख रहा हूं वाच टाइम भोता रहा है वाच इस भी बहुता रहा है लेकिन अभी भी सब्सक् हमारा मॉटो यही चल रहा है तो थैंक यू वेरी मच एंड कीप फॉचिंग कीप सब्सक्राइबिंग थैंक यू हलो दोस्तों तो कैसे हैं आप लोग आज एक बार फिर हम आए हैं कॉमिक्स यादे के अगले एपिसोड के साथ में हमने कहीं बार देखा है कि हमारे जो सूपर हीरो से वो बिलकुल भगवान के समान एक देवता के समान आते हैं और लोगों को बचाते हैं तो इसलिए इसी क आपसे रिक्वेस्ट करूँगा प्लीस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक शेर और कॉमेंट कीजिए अपने फीड़बैक दीजिए लेकिन आपका सब्सक्राइब इसलिए प्लीस सब्सक्राइब कीजिए जी हां तो जैसा हम बात करें देवगन जो जो यह जो शब्त है यह आया है देवताओं के समूस है या वो जो देवता का अनुचर है इसलिए कई बार इसे यह माना जाता है कि यह एक ऐसा नायक है जो की देवताओं के तरफ से आया है या देवता जो खुद हैं जो नायक के रूप में आये हैं इनसानों की मदद करने है यह जो character है यह सबसे पहले परंपरा कॉमिक्स में आया था और परंपरा कॉमिक्स के जो संपादक थे अजे पला जी यह हमेशा से ही देश भक्ती और इस प्रकार के होसले से भरे होए जो जूनून की जो चीज़े थी इसके अनुसार अपनी कॉमिक्स वगिरा लिखते थे और एक प्रकार से उनकी एक हमेशा से कोशिश रिए कि समाज को और देश को ध्यान में रखके इस प्रकार की कहानिया छापी जाए जिससे की लोग भी इंस्पायर हो सकें तो देवगर्ण के लेखक थे श्री जेपी आजाद जी और उसको उनके अलावा श्री हनीफ अजर जी ने भी इसमें लिखा है और जो इसकी चित्रे कारी थी वो श्रीमान जॉन और योगी जी ने भी किया है जिनका एक स्टूडियो था कॉनवे जाम कर तो नॉर्मली ये जो लोग हैं इन्होंने इस कैरेक्टर को बनाया है बिल्कुल उकेरा है कागस बे अब हम इसके बारे में बात करते हैं सबसे पहले तो देवगर्ण जो कॉमिक्स का कैरेक्टर है ये सबसे बहले आया था खत्रो के खिलाडी नाम के कॉमिक्स में और उसके बाद से ही उनका एक ये निकनेम भी पढ़ गया कि देवगण इक्वल टू खत्रों का खिलारी तो इसकी जो बैक स्टोरी वो ये है कि ये एक भोती बहादूर नोजवान है देशबक नोजवान है और उसका एक ही लक्ष है कि जो देश में जो आतंगवाद है अलकावाद है जो लोग देश के दुश्मन हैं जो लोग जो भटके नोजवान हैं उनकी मदद करना है और जैसे मैंने बता है कि जो सौरी आतंगबाद, वगधर उनको खतम करना उनको निस्तूनआबोत करना। इसके लिए वू हमेशा आता है, पुलिस की मदद करता है, और जैसे कि अनृर्मल हoire करते हैं, आता है मदद करता हैं, और काम खतम होते ही गायब हो जाता है नॉर्मली बिल्कुल वो भूत ही फास्ट ये बिल्कुल छलावे की समन आता है और जैसा मैंने बताया कि इसको जो बनाने के लिए जो सबसे इंपोर्टन बात है इसकी तो उसमें हम बात करते हैं प्रॉफेसर दिवाकर का इसमें बहुत बड़ा रोल रहता है जिन्होंने इसको बनाया और उसकी मदद की तो अब देखते हैं सबसे पहली बात तो क्या है इसकी जो में ताकत है ये बहुत ही फूर्तिला ए और बिलको बकायदा पलक जपकते ही इदर से उदर आ जाता है साथी साथे से हत्यार यूस करने में कोई भी समस्या नहीं मतलब ये देश के दुश्मनों के खिलाप हत्यार बिल्कुल उप्योग कर लेता है दूसरे हीरो के समान नहीं कि मैं उपको जान से नहीं मारूंगा इस टाइप की कोई उसका इशू नहीं है फिर जैसा मैंने आपको बता है प्रोफिसर दिवाकर्ण ने उसे बनाये था और तो और वो योगा का ग्याता भी है और साथ ही साथ वो उसके पास में कहीं योगिक शक्तियां भी है इसके कारण तो मतलब वो काफी इंटेलिजन कारेक्टर बताया गया है काफी डेटेक्टिव जैसा भी उसके बड़ा इंटेलिजन दिमाग है और इवन वो scientific चीज़े जैसे जो प्रॉफिसर दिवा कर देते हैं उनका भी यूज़ करता है योगिक शक्तियों का भी यूज़ करता है इसके अलावा उसके एक और जो वहाँ पे सहयोगी है वो है आईजी चेटर जी जो खुदी पुलिस में काम करते हैं और उसको मदद के लिए बुलाते हैं और साथी साथ उसकी एक फ्रेंड भी है जिसका नाम तेजांगी है जो कि तेजांगी कॉमिक्स में दिखी भी है तो इसके अलावा ये भी एक चीज है कि वो नॉर्मली हालां की उड़ सकता है लेकिन कहीं बार उसको मोटर साइकल यूज करते हैं और तो और कुछ कॉमिक्स में ये भी दिखाए गया है कि वो काईदा समोहन हिपनोसिस का गयाता है और वो हिपनोटिजम का भी यूज करता थी तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा जाने के पहले एगर प्लीज कि हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें मैं उमीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया और अभी इंडिपेंडेंस वीक चल रहा है तो अभी हम कोशिश करें हर रोज आपको एक एक वीडि भी शुरू हो रहा है मेगा कांटेस्ट तो उसके बारे में इनफोर्मेशन जल्दी मिलेगी थैंक यू फर वॉचिंग